नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अरूप मेरे YouTube channel health friend में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं ANGINA, जिसे हिंदी में हृदय शूल भी कहा जाता है, उसके बारे में कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी पहुँचाने के लिए आया हूँ। इससे पहले कि ये वीडियो स्टार्ट करूँ, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक करना ना भूलें। आपके मन में जो भी सवाल हो या जो भी सुझाव हो उसे कमेंट के रूप में ज़रूर भेज सकते हैं। ANGINA या ANGINA PECTORIS भी कहा जाता है इसे, ये ISCHEMIC CHEST PAIN और हिंदी में हृदय शूल के नाम से भी जाना जाता है। ये एक CHEST PAIN है जो ब्लड के फ्लो के कमी के वजह से चेस्ट में होता है और ये ब्लड का फ्लो जो है HEART में कम हो जाता है, तभी ये CHEST PAIN होता है। ये आमतौर पे CORONARY ARTERY DISEASE का एक मुख्य लक्षण माना जाता है। ANGINA के क्या-क्या लक्षण हैं उसको मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ है कि ऐसा महसूस होगा कि चेस्ट में कोई दबाव, भारी दबाव है, भारी प्रेशर के जैसे या खिंचाव के जैसे, भारीपन जैसा जो है महसूस होना, ऐसा लगना कि कोई बहुत ज़ोर से प्रेस कर रहा है, खींच रहा है, TIGHTNESS का महसूस करना और चेस्ट पे जो है अचानक ये दर्द हो सकता है या कई बार कुछ दिनों के गैप पर भी ये दर्द हो सकता है। ये दर्द चेस्ट में, जबड़े में या गले के रीजन में भी हो सकता है। इसके साथ-साथ कई बार कमजोरी लगना, हल्का सा सिर दर्द लगना, ये लक्षण आ सकते हैं। छाती में जलन जैसा महसूस होना, बदहजमी जैसा महसूस होना, दिल का ज़्यादा तेज़ी से धड़कना या सांस लेने में रुकावट जैसा महसूस करना, तनाव, चेस्ट में भारीपन और दिल की गति का तीव्र होना, ये भी इसके मुख्य लक्षण हैं। आखिर ANGINA PAIN होता क्यों है? जब भी हमारे HEART के मसल्स जो हैं, जितने ब्लड को उसमें फ्लो होना चाहिए, उन ब्लड में ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजन होता है। वो ऑक्सीजन जब सफिशिएंट मात्रा में ब्लड के मसल्स में नहीं पहुंचते हैं, तब क्या होता है, ये इस तरीके से हमको दर्द की अनुभूति महसूस होने लगती है, क्योंकि वो ऑक्सीजन हमारी प्राण वायु है, उसी ब्लड के अंदर वो मौजूद रहते हैं, मिक्स रहते हैं। जब सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है तो दर्द की अनुभूति और खिंचाव की अनुभूति होती है, जिसे CORONARY ARTERY DISEASE भी कहा जाता है। और इस CORONARY ARTERY DISEASE के वजह से ही अक्सर जो है ये ANGINA PAIN होता है।
और ब्लड पूरी गति से क्यों नहीं जा पाता है HEART के मसल्स में? तो कई बार देखा गया है कि HEART के मसल्स जो हैं या तो सिकुड़ गए हैं या ब्लॉक हो गए हैं, जिसे इस्केमिया के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो प्रॉब्लम है ये अधिकांश आजकल के समय में देखा जा रहा है, लोगों को हो रहा है। और फिर सडन जो है ANGINA PAIN हो कर के, CORONARY ARTERY DISEASE हो कर के स्ट्रोक या HEART ATTACK भी होने लगा है। तो आम तौर पे इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए? पहली चीज़ है स्मोकिंग से बचना चाहिए। दूसरा जो है कोशिश करनी चाहिए हेल्दी डाइट लीजिए जिसमें फैट्स ज़्यादा ना हो, शुगर और जो है सॉल्ट भी रेस्ट्रिक्टेड हो, कम हो। अगर आप डायबिटीज़ हैं तो उसको मेंटेन रखना चाहिए। अगर बीपी आपकी हाई रहती है उसको मेंटेन करना चाहिए। अगर आप हाइपर कोलेस्ट्रीमिया या कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट हैं तो कोलेस्ट्रॉल और पूरी लिपिड प्रोफाइल को कंट्रोल रखना चाहिए, जिसमें गुड कोलेस्ट्रॉल अच्छी मात्रा में हो और बैड कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल रहे। फिज़िकली एक्टिव रहना चाहिए, वेट को मैनेज करते हुए चलना चाहिए, स्ट्रेस से बचना चाहिए, तनाव मुक्त ज़िंदगी के लिए सिंपल एंटरटेनमेंट का सहारा लें, मेडिटेशन, योगा, वॉक, एक्सरसाइज ये सब हमेशा कैरी आउट कीजिए। जितने भी अपने गलत लाइफ स्टाइल के तरीके हैं उनसे बचना चाहिए। अल्कोहल अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो उसको स्टॉप कर दीजिए। अगर आप इन चीज़ों को पालन करेंगे और रूटीन अपने HEART का चेकअप भी कराएँगे तो ANGINA नामक ये जो प्रॉब्लम है, ये जो बीमारी है, इससे आप बच सकते हैं और इसके अर्ली डिटेक्शन कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको और जानकारी दूँगा, जिनके परिवार में पहले भी HEART के डिजीज वाले रोगी रहे हो, जैसे किसी के मदर फादर या नाना नानी या fore father, grand father, grand mother, इनको HEART की बीमारियों का रिकॉर्ड रहा हो, ISCHEMIC HEART DISEASE का रिकॉर्ड रहा हो, वो अपने जो है HEART का जो है बराबर रूटीन चेकअप ज़रूर कराते रहिए, जिससे क्या उनको अचानक सडन ANGINA PAIN से जो है जूझना नहीं पड़ेगा। और अगर उनको इस्कीमिया या CORONARY ARTERY DISEASE की कुछ भी संभावना है तो उसके अर्ली डिटेक्शन से जो है पता लगने से प्रॉपर ट्रीटमेंट लिया जा सकता है। एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको कहना चाहूँगा कि आज के समय में लोग फास्ट फूड के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे हैं, तो फास्ट फूड से बचने की कोशिश करना चाहिए। कम से कम ऑयल का प्रयोग कीजिए, उन ऑयल्स का प्रयोग ज़्यादा कीजिए जिसमें कोलेस्ट्रॉल ना के बराबर हो। अगर आप हाई फैट और हाई कोलेस्ट्रॉल वाला डाइट या ऑयल्स का कंजम्पशन ज़्यादा मात्रा में करेंगे तो HEART के ऊपर दबाव बढ़ता रहेगा, HEART के मसल्स जो है वो वीक होंगे, HEART के मसल्स जो हैं कई बार जो है वो नैरो हो जाते हैं, संकुचित हो जाते हैं और ब्लॉक्ड होने की चांसेस ज़्यादा हो जाएगा। तब जो है ऑक्सीजन कैरिंग जो ब्लड है उस पर नहीं पहुंच पाएगा। सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाने पर हमारा हार्ट जो है कई बार जो है ANGINA PECTORIS जैसे तकलीफ़ों को झेल सकता है और हम अचानक जो है किसी भी प्रकार से CORONARY ARTERY DISEASE के पेशेंट बन सकते हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा मेरी दी गई जानकारी को आप बिल्कुल अपनी ज़िंदगी में फॉलो करेंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करके अपने परिवार को और समाज को स्वस्थ रखने की कोशिश ज़रूर करेंगे। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो या प्रत्यक्ष रूप से आप मुझसे मिलना चाहते हैं या मेरे क्लिनिक्स में आपको हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम का इलाज की आवश्यकता है तो प्रत्यक्ष रूप से आप मेरे तीनों क्लिनिक्स में आकर के मिल सकते हैं और मेरे व्हाट्सएप में भी मुझ तक संपर्क कर सकते हैं, जिनका पूरा ब्यौरा मैंने यूट्यूब प्रोफाइल में डिस्क्रिप्शन में दे के रखा हुआ है, आप वहां से भी चेक करके मुझ तक पहुंच सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।